Hi friends, this is Dr. Imran Khan. I am a sexologist. As you know that we uh, speak on different topic of sexual medicine.
स्वास्थ्य समस्या और समाधान के नए वीडियोस को देखने के लिए Lybrate के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें।
तो आज का हमारा टॉपिक है, बल्कि ये कहना चाहिए कि टॉपिक नहीं, आपके कुछ वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो Masturbation से जुड़े हुए हैं। और फ्रिक्वेंटली हम देखते हैं कि ये सवालात मालूम किए जाते हैं, ये मेरे मोबाइल फ़ोन पे मुझे नज़र आ रहे हैं। तो आज मैं इन कुछ इम्पॉर्टेंट जो सवाल हैं ये जो लोग अक्सर करते हैं कि Masturbation से जुड़े हुए, यूँ कह लीजिए उसके साइड इफ़ेक्ट्स कह लीजिए या उनके जहन के अंदर जो तरद्दुद और परेशानियाँ होती हैं Masturbation को लेके, उससे रिलेटेड ये कुछ चीज़ें हैं और मैं इनको आंसर करने की कोशिश करूँगा। उससे पहले मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के साथ ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि पहले हमें समझना ये चाहिए कि Masturbation एक्चुअली है क्या। देखिए, Masturbation जब से इंसान इस धरती पे आया है, जब से इंसान इस ज़मीन पे आया है, तब से वो Masturbation करता रहा है। यहाँ तक कि कि इंसान ही नहीं, कुछ जानवरों के अंदर भी ये टेंडेंसी पाई गई है और ये एक्ट करते हुए उनको देखा गया है। और शुरू से ही ये एक बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक रहा है। शुरू से ही इसके अंदर साइंटिस्ट की और डॉक्टर्स की डिफरेंट ओपिनियन रही है। ये टॉपिक बहुत कंट्रोवर्शियल होने की वजह से इसके अंदर मिथ भी बहुत ज़्यादा हैं। इसी वजह से देखिए, कोई भी टॉपिक जितना कंट्रोवर्शियल होता है, जितना उसके अंदर you know लोगों की डिफरेंट और डॉक्टर्स की डिफरेंट राय उसके अंदर मिक्स होती हैं, उतनी उसके अंदर मिस और मिसकंसेप्शंस और मिथ रन करते हैं। तो Masturbation भी एक वैसा ही सेंसिटिव और कंट्रोवर्शियल टॉपिक है और डॉक्टर्स की अलग-अलग इसके अंदर राय हैं। मैं जिस राय को फॉलो करता हूं डॉक्टर की, और मेरा खुद का ज़ाती तजुर्बा अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में इन 10-12 सालों में पेशेंट्स को देख के जो हासिल हुआ है, और आयुर्वेदिक यूनानी पैथी इस बारे में जो बोलती है, मैं उसके साथ इत्तेफाक रखता हूं और उसी को फॉलो करता हूं। और वो ये है कि Masturbation एक अच्छी आदत नहीं है। Masturbation एक अच्छी आदत नहीं है। हालांकि कुछ डॉक्टर्स इसमें कंट्राडिक्ट करेंगे, क्योंकि कुछ रिसर्चेज ये कहती हैं कि Masturbation के कुछ हेल्थ बेनिफिट भी होते हैं, लेकिन इन इस बात का जवाब मैं ये लोगों को ये दिया करता हूं कि रिसर्चेज ये भी कहती हैं कि शराब के भी कुछ फ़ायदे हैं, लेकिन शराब के नुकसान ज़्यादा हैं, फ़ायदे कम हैं। तो क्या ज़्यादा नुकसान की वजह से कुछ अच्छे फ़ायदों को नहीं छोड़ देना चाहिए? मसलन आपको 10 एम एल, 50 एम एल, 30 एम एल शराब पी के आपके हार्ट को कोई फ़ायदा होता है, लेकिन उतना ही अल्कोहल पीकर अगर आपका लीवर फेल होने का ख़तरा बढ़ जाता है, तो क्या हार्ट को ठीक करने के लिए हमें यही जहर पीना ज़रूरी है? कोई और रास्ता हम इख्तियार नहीं कर सकते कि जिससे हमारे हार्ट को फ़ायदा और लीवर ख़राब ना हो? तो कुछ यही चीज़ Masturbation के लिए है।
डॉक्टर्स की डिफरेंट ओपिनियन है, लेकिन मैं फॉलो करता हूँ कि Masturbation एक अच्छी आदत नहीं है। मैं इस टॉपिक पे बहुत डिटेल में बात कर सकता हूँ, लेकिन वक्त की कमी की वजह से मैं बहुत डिटेल में ये साइंस नहीं समझाऊंगा। जो लोग इस बारे में बहुत डिटेल में जानना चाहते हैं मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। मैं उनको साइंटिफिकली प्रूव कर सकता हूं कि ये चीज़ मैं क्यों कह रहा हूं कि अच्छी नहीं है। अब मैं उन सवालों की तरफ आता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल हैं। पहला सवाल यहाँ मुझे दिख रहा है कि क्या Masturbation से कमज़ोरी पैदा होती है? क्या Masturbation से कमज़ोरी पैदा होती है? देखिए, इसका भी जवाब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है और मैं उसे शॉर्ट करने की कोशिश करता हूं, वही टाइम की कमी की वजह से। कमज़ोरी इंसान के जिस्म में, उसके शरीर में कमज़ोरी आने के दो रास्ते होते हैं। उसके शरीर में कमज़ोरी आने के दो रास्ते होते हैं। एक रास्ता होता है कि कुछ फिजिकल कमी उसके अंदर हो जाए, मसलन उसके अंदर कुछ न्यूट्रिशन की कमी हो जाए, विटामिन्स की कमी हो जाए, प्रोटीन की कमी हो जाए, कार्बोहाइड्रेट्स की कमी हो जाए, या उसको कोई सीवियर मैसिव इंजरी हो जाए, या किसी तरह के सीवियर इन्फेक्शन कुछ हो जाए, तो उसके शरीर में जो कमजोरी आती है that is called organic weakness. ठीक है ना, ऑर्गेनिक वीकनेस, फिजिकल वीकनेस। Masturbation से फिजिकल वीकनेस नहीं आती, Masturbation से फिजिकल वीकनेस नहीं आती। लेकिन एक और कमजोरी होती है शरीर में जो सेंट्रल होती है, यानी कि जब आपके दिमाग, आपका ब्रेन किसी चीज को लेके एडिक्टिव हो गया हो, आपका ब्रेन ऑब्सेसिव हो गया हो, आप किसी चीज को लेके ऑब्सेसिव हो गए हो, जो कि Masturbation के साथ बहुत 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 कॉमन है। अक्सर मेरा तजुर्बा यह है कि 98% वो लड़के जो Masturbation करते हैं, they are actually obsessed for that particular masturbation, they are doing that desperately with that kind of a strong obsession, यानी कि वो उसको लेके एडिक्टेड हो जाते हैं और उनका दिमाग, उनका दिल सारा दिन 24 घंटे उसी के आसपास घूमता रहता है। इससे न्यूरोलॉजिकल वीकनेस पैदा होती है, बल्कि सही कहना चाहिए साइकोलॉजिकल वीकनेस पैदा होती है। आपका नर्वस सिस्टम थकने लगता है। जब नर्वस सिस्टम थकता है तो आपका शरीर भी थकता है, आपकी भूख में भी कमी कम ज़्यादती हो सकती है, आपके एनर्जी लेवल में भी फर्क हो सकता है। तो ये वो कमजोरी नहीं है कि कोई शारीरिक कमजोरी Masturbation करने से, बल्कि ये मानसिक कमजोरी है। और यही कमजोरी, यही एडिक्शन, यही ऑब्सेशन फिर आपको डिप्रेशन की तरफ, एंजाइटीज की तरफ लेके जाता है और इससे फिर मल्टीपल अदर चीज़ें पैदा हो जाती हैं जो आपको फर्दर फिर सेक्स में परेशान करती हैं। मसलन Masturbation के ऑब्सेशन की वजह से अगर आप एंजाइटी या डिप्रेशन का शिकार हो गए, मेंटल इन्वॉल्वमेंट की वजह से आप डिप्रेशन का शिकार हो गए, तो अब मैं, हम ये नहीं कहेंगे कि Masturbation की वजह से आपकी भूख खत्म हुई है, Masturbation की वजह से आपका जो है वो साइकोलॉजिकल बैलेंस खराब हुआ है। हम ये कहेंगे कि चूंकि मेंटली आप डिस्टर्ब हो गए थे तो अब ये सिम्टम्स उस मेंटल डिस्टर्बेंस की वजह से आने शुरू हो गए। चाहे आपके शरीर में कमजोरी हो, चाहे आपके एनर्जी लेवल में फ़र्क आपको दिख रहा हो, चाहे आपकी भूख में आपको फ़र्क दिख रहा हो, चाहे आपका मन उलझा रहता हो, ये चीज़ें वो होंगी। तो पता ये लगा, फिर शॉर्ट बताता हूँ कि Masturbation के दो पार्ट, चूंकि ये मेजॉरिटी में ऑब्सेशन है, मेजॉरिटी में इसका एडिक्शन होता है और हर एडिक्शन के दो इम्पैक्ट होते हैं, चाहे वो शराब का एडिक्शन हो, वो सिगरेट का एडिक्शन हो, वो किसी और ड्रग्स का एडिक्शन हो। जब पेशेंट या आदमी इन चीज़ों के एडिक्शन में फंसता है तो वो साइकोलॉजिकली डिस्ट्रेस हो जाता है, वो साइकोलॉजिकली डिपेंडेंट हो जाता है, जिससे उसके अंदर शारीरिक और मानसिक कमजोरियां आती हैं। तो फिर वही कि Masturbation से डायरेक्ट फिजिकल वीकनेस नहीं होती, लेकिन अगर आप ऑब्सेस्ड हैं तो फिर ये चीज़ें मुमकिन है। ये आपका पहले सवाल का जवाब था और इसमें भी बहुत डिटेल आगे बाकी है, वही सारी चीज़ें जो मिलके क्लियर की जा सकती हैं। क्यों मिलके क्लियर की जाएंगी? क्योंकि हर पेशेंट का देखिए बायोलॉजिकल स्टेटस बिल्कुल अलग होता है, हर किसी की बॉडी बिल्कुल अलग होती है, हर किसी का नर्वस सिस्टम बिल्कुल अलग होता है, हर किसी का साइकोलॉजिकल स्टेटस बिल्कुल अलग होता है। तो हर किसी के लिए एक बात कहना भी मुमकिन नहीं है। यही वजह है कि एक क्वालिफाइड डॉक्टर पेशेंट को देखना चाहता है, उसे सुनना चाहता है, उसको सही डायग्नोज करने के लिए कि उसकी प्रॉब्लम की असल वजह क्या है और इसका बेस्ट सोल्यूशन क्या होगा। मैं आपके दूसरे सवाल की तरफ आता हूं। क्या हस्तमैथुन से बांझपन होता है? मतलब क्या Masturbation करने से बच्चा पैदा करने की ताकत जो मर्द के अंदर है वो कम हो जाती है? ऐसा हरगिज़ नहीं है, ये बिल्कुल मिथ है, गलत है। आपके Masturbation करने से आपके स्पर्म काउंट पर कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसको दिमाग से निकाल दीजिए, that is absolute a myth. तीसरा आपका सवाल है, क्या हस्तमैथुन करने से लिंग में टेढ़ापन आता है? क्या आपके जो पेनाइल स्ट्रक्चर है, जो पेनिस का स्ट्रक्चर है, Masturbation से उसको भी कोई नुकसान पहुंचता है? इसका भी जवाब वही बात है जो पहले है कि जब हम कोई भी काम ऐसा करते हैं कि जो किसी भी हमारी बॉडी के ऑर्गन को अननेचुरली हिट करता हो, फॉर एग्जाम्पल मैं इसका एग्जाम्पल ऐसे दिया करता हूं, मेरी ये फिंगर है, इस फिंगर का यूज़ डेली एक्टिविटीज़ के नॉर्मल कामों के लिए है, मोबाइल फ़ोन पकड़ने के लिए है, किसी से हैंडशेक के लिए है, पेन से लिखने के लिए है, नॉर्मल अपनी डेली एक्टिविटीज़ करने के लिए। लेकिन अगर इसी फिंगर से, इसी फिंगर से मैं दीवार में कील ठोकना चाहूँ या इसी को मोड़ता तोड़ता रहूं तो यकीनन इसके स्ट्रक्चर में और इसकी बनावट में फ़र्क आ सकता है। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि Masturbation करने से लिंग में टेढ़ापन हो जाएगा, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि पेनिस को नुकसान ज़रूर पहुँचता है, पेनिस को नुकसान ज़रूर पहुँचता है। और इसके लिए एक बेस्ट जो मेरे पास इस वक्त एविडेंस है वो ये है कि क्लिनिकली, क्लिनिकली हम इतने पेशेंट इस बात को देख चुके हैं कि जो Masturbation करके आते हैं, क्रोनिक Masturbation के वो पेशेंट हुआ करते हैं, तो उनके अंदर बहुत सारी और पेनाइल स्ट्रक्चर से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स भी मिलती हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि एब्सोल्यूट टेढ़ापन उससे आ जाता है Masturbation से, नहीं, लेकिन आपके लिंग के स्ट्रक्चर को, पेनाइल स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचता है।
अगला सवाल है, क्या हस्तमैथुन करने से, Masturbation करने से अंधापन आता है? बिल्कुल बकवास बात है। ये भी एक बहुत बड़ा मिथ है, मार्केट में रन करता है और बहुत सारे क्वेश्चन मुझसे ये किए गए हैं, बहुत multiple time this question has been repeated multiple time कि क्या भाई ऐसा होता है कि Masturbation करने से अंधापन आता है? बिल्कुल नहीं आता, बिल्कुल बकवास है, बिल्कुल गलत है। अगला सवाल है, और ये आखिरी सवाल भी है जो मेरे पास इस वक्त है, टाइम के एतबार से जो सवाल हमने लिए थे बहुत इंपॉर्टेंट, उनमें से आखिरी सवाल ये है, क्या हस्तमैथुन करने से लिंग के तनाव में कमी आती है? देखिए कितना मजे की बात है, क्या लिंग के तनाव में, मतलब क्या हस्तमैथुन से इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है? तो मैं कहता हूं हो सकता है, अगरचे एक्सेसिवली और उसको ऑब्सेसिवली किया गया हो। देखिए मैं एक बात बताता हूं आपको, हमारे पास बहुत पेशेंट आते हैं जो इस तरह से मैसिवली और डेंजरसली अपने पेनिस को यूज करते हैं Masturbation में कि पेनाइल फ्रैक्चर तक वहां हो जाता है, पेनाइल इंजरीज तक वहां हो जाती हैं। इस तरह से हार्ड कपड़ों के साथ रब करना, ड्राई हैंड के साथ उसको सीवियरली स्ट्रोक देना, इन सब चीज़ों से मैंने क्लिनिकली यहां देखा है, बल्कि कितने पेशेंट्स को हमें हॉस्पिटल रेफर करना पड़ा कि उनको पेनाइल फ्रैक्चर हुआ, पेनाइल इंजरीज हुई हैं Masturbation की वजह से। तो अगर किसी एक्ट से, किसी भी अननेचुरल काम से खतरे की उम्मीद हो, खतरे की उम्मीद हो कि इससे बड़ा खतरा हो सकता है, तो अक्लमंदी इसके अंदर है कि उसको पहले ही स्टेप पर रोक दिया जाए। देखिए अगर हमें यह पता हो कि आजकल, देखिए आप जो चल रहे हैं आजकल का जो मामला, कोरोना वायरस बुरी तरह से फैल रहा है, ठीक है ना, सब जगह हाई अलर्ट है। मसलन अब आपको पता लग जाए कि फलां हॉस्पिटल में कोरोना वायरस के 2000 पेशेंट एडमिट हैं, ठीक है, अब आप जबरदस्ती लोगों को विजिट करने वहां जाएं तो ये आपकी बेवकूफी होगी, क्योंकि आप एक ऐसी जगह घुस रहे हैं कि जहां स्ट्रांग चांसेस है that you may contract the infection. तो जब हमें Masturbation से अगर ये डर है कि हमें बड़ा नुकसान पहुंच सकता है, तो इसको हम पहले ही लेवल पर रोक दें तो हमेशा अच्छा होता है। तो एब्सोल्यूट कॉज तो नहीं है कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन कॉज करे Masturbation, हम ये तो नहीं कहेंगे डायरेक्टली कि डायरेक्ट लिंक है, लेकिन मुमकिन जरूर है, मुमकिन जरूर है, तो इससे बचना ही चाहिए।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें।